इस वक्त की बड़ी खबर देश के राजनीति से निकलकर सामने आ रही है, जहां पर केंद्रीय मंत्री pashupati kumar paras ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। जी हां, ये बड़ी खबर अभी अभी निकलकर सामने आई है, जहां पर पारस ने केंद्रीय मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है। आपको बता दें कि बिहार में एनडीए की सीट शेयरिंग को लेकर लगातार चर्चाएं चल रही थी कि एनडीए आखिर अपनी सीट शेयरिंग का फॉर्मूला कब सुलझाएगा, लेकिन इन सब के बीच कल ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एनडीए ने सीट शेयरिंग का फॉर्मूला सबके सामने रख दिया और अपनी सीट की लिस्ट जारी कर दी है। हाजीपुर सीट, जिसके लिए चाचा और भतीजा दोनों के बीच लड़ाई चल रही थी कि हाजीपुर सीट किसको मिलेगा। pashupati kumar paras लगातार दावा कर रहे थे कि हाजीपुर सीट मेरा अधिकार है, मैं वहां से चुनाव लड़ूंगा, तो उनके भतीजे चिराग पासवान कह रहे थे कि मैं वहां से चुनाव लड़ूंगा। इन सब के बीच लगातार ये मामला चल रहा था कि आखिर हाजीपुर सीट किसको मिलेगा। और ये भी बता दें कि चिराग पासवान एनडीए से 5 सीट की मांग कर रहे थे, तो यही एनडीए ने फॉर्मूला सुधार दिया और कहीं ना कहीं जो सीट शेयरिंग है वो कर दी और हाजीपुर सीट चिराग पासवान के खेमे में डाल दिया। इन सब से नाराज केंद्रीय मंत्री pashupati kumar paras चल रहे थे और अभी अभी यानी आज वो दिल्ली में अपने केंद्रीय मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिए हैं, यानी कि मोदी कैबिनेट से उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। बता दें कि बिहार में 40 लोकसभा सीटों के बंटवारों की घोषणा के बाद पारस ने अपने सरकारी आवास पर पार्टी के नेताओं के साथ बैठक की। सूत्रों का कहना है कि उसमें राजग से नाता तोड़कर महागठबंधन में शामिल होने का फैसला लिया गया है। बैठक में शामिल एक सांसद ने नाम नहीं बताने की शर्त पर बताया है कि pashupati paras ने सर्वसम्मति से ये फैसला लिया है कि जब राजग ने हमारी पार्टी का सम्मान नहीं किया है तो पार्टी लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए पूरी तरह से स्वतंत्र है। उसको लेकर हमारी पार्टी की बात लालू यादव से हुई है और यह बात सकारात्मक रही है। हालांकि फिलहाल इसको लेकर कोई अंतिम निर्णय नहीं लिया गया है। मालूम हो कि दिल्ली के पारस के आवास पर देर शाम तक चली राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी की बैठक में अन्य विकल्प पर चर्चा की गई है। इससे पहले भी पारस ने पहले ही साफ कर दिया था कि हम राजग में सीट शेयरिंग की घोषणा तक का इंतजार करेंगे। अब हमारे लिए एकमात्र विकल्प बचा है, पार्टी के लिए अस्तित्व का सवाल है। राजग में मेरे साथ न्याय नहीं हुआ है। पार्टी सूत्रों ने बताया है कि महागठबंधन में हाजीपुर, समस्तीपुर, खगड़िया, वैशाली और नवादा लोकसभा सीट मिलेगी। पारस खुद हाजीपुर से चुनाव लड़ेंगे। आपको बताते चले कि बिहार में बीजेपी को 17, जदयू को 16, चिराग पासवान की पार्टी को 5 सीटें दी गई हैं, तो वहीं जीतन राम मांझी और उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी को एक एक सीट दी गई है। एनडीए में शामिल pashupati paras गुट को एक भी सीट नहीं दी गई थी। लोकसभा चुनाव 19 में भी भाजपा और लोजपा के संयुक्त रूप से 39 सीट पर जीत मिली थी। तो वहीं इन सब के बीच बड़ी खबर निकलकर सामने आई है कि pashupati kumar paras पहले से तो नाराज चल ही रहे थे, लेकिन उनको कहीं ना कहीं विश्वास था कि जब एनडीए प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सीट शेयरिंग की बात बताएगी तो शायद हाजीपुर मिले। और उन्होंने कुछ दिन पहले भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ये बातें बता दी थी कि अगर हाजीपुर सीट नहीं मिला, जो भी हमारा फैसला है वो अगर एनडीए नहीं मानी तो हम स्वतंत्र हैं, तो हम कहीं से भी चुनाव लड़ सकते हैं। इन सब के बीच बड़ी खबर निकलकर सामने आई है, मोदी कैबिनेट से pashupati kumar paras ने इस्तीफा दे दिया है और अब सूत्रों की माने तो वो महागठबंधन में शामिल हो जाएंगे। महागठबंधन से उनको 3 सीटें दी जाएगी। वो चिराग पासवान के ऑपोजिशन में हाजीपुर से महागठबंधन के साथ मिलकर चुनाव लड़ सकते हैं। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे NBC 24 पर।